केंद्रीय राज्य मंत्री हर्ष मल्होत्रा ने आज हिमाचल प्रदेश का दौरा किया। इस दौरान शिमला में उन्होंने एक पत्रकार वार्ता को भी संबोधित किया, जिसमें केंद्र सरकार के आम बजट में हिमाचल के लिए दी जाने वाली राहत राशि का उन्होंने जिक्र किया। इस दौरान उनके साथ नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राजीव बिंदल भी मौजूद रहे। अपने संबोधन में केंद्रीय राज्य मंत्री ने कहा कि जनता के आशीर्वाद से केंद्र में तीसरी बार मोदी सरकार बनी है और इसके लिए हिमाचल की जनता का उन्होंने आभार जताया। मंत्री हर्ष मल्होत्रा ने कहा कि इस बार का बजट विकसित भारत के विजन का आधार है, जिसमें पिछले दस वर्षों में हुए जन कल्याण के कामों को और गति देने वाला है। हिमाचल के संदर्भ में उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की तरफ से हिमाचल को दी जाने वाली ग्रांट और टैक्स बजट में इजाफा हुआ है और केंद्र से हिमाचल को भरपूर मदद मिल रही है। Special assistant for capital expenditure भी हिमाचल को दिया गया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हिमाचल में लघु उद्योग और युवाओं के लिए भी बजट में भरपूर अवसर दिए गए हैं।
तो हिमाचल प्रदेश का जो टैक्स डेवोल्यूशन है, जो केंद्र की सरकार देती है, वो दो परसेंट बढ़ा है और ग्रांट इन एड भी एक परसेंट बढ़ा है। जो एनडीए की सरकार रही उसके रेजीम में 2019 से लेकर के 24 में जो पीरियड खत्म होता है। इस बात से ये समझ में आता है कि जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी की एनडीए की सरकार है, उनका कमिटमेंट हिमाचल की ग्रोथ के लिए कितना अधिक है। हिमाचल प्रदेश को special assistance for capital expenditure भी दिया है, जिसमें इन्वेस्टमेंट के लिए 3500 करोड़ रुपए 2020 से 2023 के बीच में दिया गया था। इंटरेस्ट फ्री लोन इसकी प्रमुख एक विशेषता है कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए। तो लघु उद्योगों को और युवाओं के लिए विशेष तौर से अगर देखा जाए तो जो ज्ञान का दूसरा फैक्टर यूथ है, उसमें रोजगार के बहुत अवसर इस बार युवाओं को दिए गए हैं।
इसके साथ ही आपदा राहत राशि को लेकर उन्होंने बताया कि एक हज़ार सात सौ बयासी करोड़ रुपए की राहत राशि आपदा से निपटने के लिए पहले दी गई थी और इस बार भी आपदा से निपटने की तैयारियों के लिए पहले से ज्यादा का बजट हिमाचल को दिया गया है।
आपदा राहत के लिए सत्रह करोड़ रुपए की राहत पहले दी गई थी। इस बार भगवान ना करे कोई आपदा आए, लेकिन फिर भी डिजास्टर की तैयारी के लिए, डिजास्टर के मैनेजमेंट के लिए इससे अधिक राशि इस बात के लिए आवंटित की जा रही है। मनरेगा के लिए 1100 करोड़ रुपए की राशि आवंटित है और इसी में 11000 मकान भी केंद्र ने दिए हैं।